दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके BSc first year first semester botany के यूनिट फाइव मशरूम कल्टीवेशन को डिस्कस करूंगा। तो आज का ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि टॉपिक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन ज़रूर आएंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आइए पहले समझते हैं कि मशरूम होते क्या है। Mushroom are the fruiting bodies of edible fungi which is commonly belonging to Basidiomycota and rarely belonging to Ascomycotina. तो आपको बता दें कि जो मशरूम है यह एक एडिबल फंजाई यानी कि एक खाने योग्य कवक है और यह एक प्रकार का बेसिडियोकार्प होता है जो कि जनरली बेसिडियोमाइकोटिना के अंतर्गत आने वाले फंगस में पाया जाता है। तो बेसिडियोमाइकोटिना के अंतर्गत जैसे कि Agaricus campestris, Agaricus brunescens, Pleurotus sajor caju, Volvariella volvacea, इन सभी से प्राप्त होता है। तो जितने भी मशरूम आते हैं वो जनरली बेसिडियोमाइकोटा से बिलोंग करते हैं और बहुत रेयर केस में आपको एस्कोमाइकोटिना से मशरूम देखने को मिलेंगे। तो एस्कोमाइकोटिना के अंतर्गत अगर मशरूम मिलता है तो मिलता है वो मोर्चेला कोनिका से और मोर्चेला एस्कुलेंटा से। तो आप नीचे फिगर में देख सकते हैं कि ये जो पार्ट है इसको हम बोलते हैं बेसिडियोकार्प और यही पार्ट जो होता है ये खाने योग्य होता है। The mushroom were used as food since long back, probably from 3000 BC as per ancient Indian literature. तो कहने का मतलब है कि मशरूम का उपयोग भोजन के रूप में बहुत पहले से ही किया जाता था। शायद 3000 ईसा पूर्व प्राचीन भारतीय साहित्य के अनुसार उस समय से ग्रीस, मिस्र, फ्रांस आदि जैसे विभिन्न देशों में मशरूम का सेवन किया जा रहा है। The Greeks and Romans describe mushroom as food for the god. During that period, people consume the mushroom after collecting them from their natural habitat. तो जो यूनानी और रोमन है इन्होंने मशरूम को भगवान के लिए भोजन के रूप में वर्णित किया है और उस अवधि के दौरान लोगों ने मशरूम को अपने प्राकृतिक आवास से इकट्ठा करने के बाद खाया, यानी कि जो उनका नेचुरल हैबिटेट था वहाँ पर उन्हें मशरूम को कलेक्ट किया और उसके बाद उसे खाना प्रारंभ किया। तो आइए नेक्स्ट हम समझते हैं कि मशरूम हमारे लिए इतना उपयोगी क्यों है। तो अगर हम न्यूट्रिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, mushroom are the richest source of vegetable protein, यानी कि जो मशरूम है यह वेजिटेबल प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है। इसमें प्रचुर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। The protein content vary from 1.1 to 4.98% in common cultivated mushroom. तो जो कल्टीवेशन के थ्रू मशरूम प्राप्त होते हैं उनमें प्रोटीन की मात्रा 1.1 से लेकर 4.98 परसेंट होती है, जो किसी भी प्रकार के जो दालें हैं, सब्जियां हैं या फिर फल हैं उनसे कहीं अधिक है। All the essential amino acid including lysine are present in much higher amount than even egg. तो इसमें सभी प्रकार के आवश्यक अमीनो अम्ल पाए जाते हैं, जैसे कि अगर हम बात करें लाइसिन की, जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट अमीनो एसिड है, यह लगभग 550 मिलीग्राम पर ग्राम में पाया जाता है। Mushroom contain sufficient quantity of mineral elements such as sodium, potassium, calcium, phosphorus and iron. यदि इसके अलावा देखें, mushroom contain folic acid, mushroom contain vitamin like B, C, D and K and they contain little amount of fats and starch. और इसमें बहुत कम मात्रा में वसा और स्टार्च देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेबल दिया हुआ है और इस टेबल में कंपेयर किया हुआ है कि किसमें कितना प्रोटीन पाया जाता है और कितना एनर्जी वैल्यू है। तो आप देख सकते हैं सबसे अधिक जो प्रोटीन होता है परसेंटेज वो मशरूम में पाया जाता है, उसके बाद है ग्रीन पी, फिर इसके अलावा जो अदर वेजिटेबल है उनमें पाया जाता है। तो न्यूट्रिशनल वैल्यू के बाद हम बात करते हैं मेडिसिनल वैल्यू की। तो ये दवाओं के रूप में क्यों उपयोगी है? Most of the mushroom have higher medicinal value to reduce blood pressure, obesity, constipation, atherosclerosis. Medicinal value of some mushroom are given below. तो जो मशरूम है उसके अगर हम मेडिसिनल वैल्यू की बात करें तो यह ब्लड प्रेशर को घटाता है, जो फैट्स है यानी कि जो मोटापा है, ओबेसिटी है, उसको घटाता है। इसके अलावा जो कब्ज है यानी कि कॉन्स्टिपेशन है उसको कम करता है, और जो ब्लड वेसल्स हैं उसके बीच में जो फैट्स डिपॉजिट हैं उनको कम करता है। तो इसके जो मेडिसिनल वैल्यू है आप देख सकते हैं टेबल नीचे दिया हुआ है कि कौन से मशरूम किस मेडिसिनल वैल्यू के लिए यूज़ किए जाते हैं। आज नेक्स्ट हम बात करते हैं बायोलॉजिकल वैल्यू की। तो ये बायोलॉजिकली इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि हम सभी जानते हैं जो मशरूम की खेती होती है या मशरूम का जो कल्टीवेशन होता है वो डेड ऑर्गेनिज्म पे होता है। तो ये जो जितने भी डेड मटेरियल है उसका डिग्रेडेशन करते हैं, तो इसके लिए इनका बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हमने मशरूम के इम्पोर्टेंस को देखा। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि कैसे हम मशरूम को कल्टीवेट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे cultivation procedure of mushroom. It is the technique to develop the fruiting body of edible fungi. About a dozen of fungi are cultivated in 100 countries with an annual production of 2.2 million tons. The common four genera like Agaricus, Lentinus, Volvariella and Pleurotus. तो आपको बता दें कि जो मशरूम की खेती की प्रक्रिया है इसमें हम एडिबल फंजाई यानी कि खाने वाले फंजाई के फ्रूटिंग बॉडी को डेवलप कराते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो मशरूम हम लोग खाते हैं वो एक प्रकार का फ्रूटिंग बॉडी है और फ्रूटिंग बॉडी को ग्रो कराना ही कहलाता है कल्टीवेशन। तो लगभग 2.2 मिलियन टन के वार्षिक उत्पादन के साथ 100 देशों में लगभग एक दर्जन कवक की खेती की जाती है।
और आमतौर पे जो चार जनरा हैं जैसे कि एगेरिकस है, लेंटिनस है, वोल्वेरिएला है और प्लूरोटस है, इनकी खेती की जाती है। साथ ही ये कुल उत्पादन का एक बड़ा हिस्सा देते हैं। कई में से एगेरिकस ब्रुनिएंसिस वाइट बटन जो कि 56 परसेंट उपज देता है, लेंटिनस एडोडस सिटकेक, इनकी जो पैदावार होती है वो 14 परसेंट होती है। वहीं हम बात करें वॉलवेरेलिया वॉल्वेसिया, इनकी जो पैदावार होती है लगभग आठ परसेंट होती है और प्लूरोटस की कुछ जो जातियां हैं उनकी पैदावार लगभग 7.7 परसेंट होती है। तो आप देख सकते हैं सबसे अधिक जो पैदावार होती है वो एगेरिकस की जातियों की होती है। तो आइए हम देखते हैं कि कैसे एगेरिकस ब्रूनेसेंस का कल्टीवेशन किया जाता है। तो यहाँ पर हम एक पर्टिकुलर स्पीसीज एगेरिकस ब्रूनेसेंस के कल्टीवेशन को देखेंगे, इसका कल्टीवेशन का क्या प्रोसीजर है उसको डिटेल से समझेंगे। तो यदि हम बात करें एगेरिकस ब्रूनेसेंस, इसे हम एगेरिकस बाइस्पोरस भी कहते हैं और ये जनरली वाइट बटन मशरूम के नाम से जाना जाता है। आप राइट साइड फिगर में देख सकते हैं। It contributes a major share in the mushroom production of the world. It is a temperate mushroom and can grow well in temperate condition. Optimum temperature, optimum moisture, proper ventilation and good quality of spawn are very essential prerequisites for mushroom growth. तो आपको बता दें कि यह दुनिया के मशरूम उत्पादन में एक बड़ा योगदान देता है। यह एक समशीतोष्ण यानी कि एक टेम्परेट मशरूम है जो कि टेम्परेट कंडीशन में रहने के लिए अपने आप को विकसित किया हुआ है। इसकी खेती के लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर, ऑप्टिमम मॉइस्चर और प्रॉपर वेंटिलेशन की ज़रूरत होती है और इसके साथ साथ जो स्पॉन है अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए। तो यहाँ पर स्पॉन क्या है, तो स्पॉन का मतलब वैसे तो अंडे होते हैं, लेकिन यहाँ पर ये नहीं है कि जो एगेरिकस की जातियाँ वो अंडे देती हैं। तो स्पॉन क्या है और इसके कल्टीवेशन के कुल कितने प्रोसीजर है, नीचे आप देख सकते हैं कुल आठ प्रोसीजर है। तो इन सभी आठ प्रोसीजर और कल्टीवेशन का क्या तरीका है इसको हम अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट पार्ट में हम मशरूम के कल्टीवेशन के पूरे प्रोसीजर को डिस्कस करेंगे। तो अगला पार्ट आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आने वाले वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।